राजा बीरबल बहुत बुद्धिमान थे और अकबर और बीरबल के बीच मीठी नोकझोंक चलती रहती थी। आपने भी शायद अपने नाना या दादा से अकबर-बीरबल की कहानियाँ ज़रूर सुनी होंगी। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत सारी कहानियाँ जो अकबर-बीरबल के बीच में प्रचलित हैं। इन कहानियों में हमें पता चलता है कि कैसे बीरबल अकबर को अपनी बातों से कन्विंस करते थे और बहुत बड़ी से बड़ी समस्या भी चुटकियों में सॉल्व कर देते थे। राजा बीरबल अकबर के नौ रत्न में से एक थे और बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान थे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली कहानी है तेली और कसाई की। पैसे की थैली को लेकर के इनके बीच विवाद था। तो एक बार क्या हुआ, बादशाह अकबर का दरबार लगा हुआ था और वो अपने काम में व्यस्त थे। तभी दरबान ने बादशाह अकबर को सूचना दी कि दो व्यक्ति अपने झगड़े का निपटारा करवाना चाहते हैं और इसके लिए वो दरबार में आना चाहते हैं। तो बादशाह अकबर ने दोनों को बुलवा लिया। दोनों दरबार में आ गए और बादशाह के सामने झुककर खड़े हो गए। बादशाह ने पूछा, कहो क्या समस्या है तुम्हारी? हुजूर, मेरा नाम काशी है, मैं तेली हूँ और तेल बेचने का काम करता हूँ और हुजूर यह कसाई है और इसने मेरी दुकान पर आकर तेल खरीदा और साथ में मेरे पैसों की थैली भी ले गया। जब मैंने इसे पकड़ा और अपनी थैली मांगी तो यह कहने लगा, ये मेरी थैली है, हुजूर आप ही न्याय करें। ज़रूर न्याय होगा, अब तुम कहो तुम्हें क्या कहना है? बादशाह ने कसाई से पूछा। हुजूर, मेरा नाम रमज़ान है और मैं कसाई हूँ। हुजूर, जब मैं अपनी दुकान पर आज के आ, मांस की बिक्री के पैसे गिन कर थैली उठाया तो यह तेली आ गया और मुझसे यह थैली छीन ली और अब यह उस पर अपना हक जमा रहा है। हुजूर, मुझ गरीब के पैसे वापस दिलाइए। दोनों की बातों सुनकर बादशाह सोच में पड़ गए। उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि यह थैली सच में किसकी है और वो किसके हक में फ़ैसला दें। तो उन्होंने बीरबल से फैसला करने के लिए कहा। बीरबल ने उनसे पैसों की थैली ले ली और दोनों को कुछ देर के लिए बाहर भेज दिया। बीरबल ने सेवक से एक कटोरे में पानी मंगवाया और उस थैली में से कुछ सिक्के निकालकर पानी में डाल दिया और पानी को गौर से देखा। फिर बादशाह से कहा, हुजूर, इस पानी में सिक्के डालने से तेल का ज़रा भी अंश पानी में नहीं उभरा है। यदि यह सिक्के तेली के होते तो यकीनन उन सिक्कों पर तेल लगा होता और वह तेल पानी में भी दिखाई देता। बादशाह ने भी कुछ सिक्के पानी में डाले और पानी को गौर से देखा और बीरबल की बात से वो सहमत हो गए।
फिर बीरबल ने उन दोनों को दरबार में दोबारा बुलवाया और कहा, मुझे पता चल गया है कि यह थैली किसकी है। काशी, तुम झूठ बोल रहे हो, यह थैली रमजान कसाई की है। हुजूर, यह थैली मेरी है, काशी एक बार फिर बोला। बीरबल ने सिक्के डाले वाले पानी का कटोरा उसे दिखाया और कहा, यदि यह थैली तुम्हारी होती तो इन सिक्कों पर कुछ ना कुछ तो तेल अवश्य होता, पर तुम भी देखो, तेल का जरा भी अंश इसमें नज़र नहीं आ रहा है। काशी चुप हो गया और बीरबल ने रमजान कसाई को उसकी थैली दे दी और काशी को कारागार में डलवा दिया। कहानी नंबर दो, जितनी चादर उतना पैर पसारिए। बादशाह अकबर के दरबारियों को अक्सर यह शिकायत रहती थी कि बादशाह हमेशा बीरबल को ही बुद्धिमान बताते हैं और उन लोगों को नहीं। एक दिन बादशाह अकबर ने अपने सभी दरबारियों को दरबार में बुलाया और दो हाथ लंबी तथा दो हाथ चौड़ी चादर देते हुए कहा, इस चादर से तुम लोग मुझे सर से लेकर पैर तक ढक दो तो ही मैं तुम्हें बुद्धिमान मान लूँगा। सभी दरबारियों ने कोशिश की, किंतु उस चादर से बादशाह को पूरा न ढक सके। कभी सर छिपाते तो पैर निकल आता, कभी पैर छिपाते तो सिर चादर से बाहर आ जाता। आड़ा तिरछा लंबा चौड़ा हर तरीके से सभी ने कोशिश की, किंतु वो सफल नहीं हो सकी। अब बादशाह अकबर ने बीरबल को बुलवाया और वही चादर देते हुए उनसे भी अपने को पूरी तरीके से ढकने के लिए कहा। जब बादशाह लेटे तो बीरबल ने बादशाह के फैले हुए लंबे पैरों को सिकोड़ लेने को कहा। बादशाह ने पैर सिकोड़े और बीरबल ने सिर से पांव तक उनको चादर से ढक दिया। अन्य दरबारी भी बड़े आश्चर्य से बीरबल की ओर देखने लगे। तब बीरबल ने कहा, जितनी लंबी चादर उतना ही पैर पसारना चाहिए। तीसरी कहानी है बादशाही महाभारत। एक बार बादशाह अकबर के मन में ख्याल आया कि आने वाली पीढ़ी को अपने बारे में बताने के लिए एक महाभारत की तर्ज पर एक शाही महाभारत लिखवाई जाए। इसके लिए उन्होंने बीरबल को उपयुक्त पाया, अतः उन्होंने अपनी इच्छा बीरबल को बता दी। हुजूर, आपकी इच्छा अनुसार शाही महाभारत जल्दी ही तैयार हो जाएगी, किंतु कुछ खर्चा आएगा, बीरबल ने कहा। बादशाह अकबर ने बीरबल को शाही खजाने से पाँच हजार मुद्राएं तथा छह माह तक का समय दे दिया। बीरबल घर आ गए और मुद्राएं जन सेवा के कार्यों में खर्च कर दिया।
छः माह तक वो आराम करते रहे। समय पूरा होने पर वह कुछ सादे कागज़ लेकर के बादशाह अकबर के सामने उपस्थित हुए और बोले, जहाँ पनाह शाही महाभारत तैयार है, किंतु अभी कुछ कमी रह गई है। इसके लिए बेगम साहिबा से सलाह लेनी पड़ेगी, क्योंकि उन्हीं से संबंधित कुछ चीज़ें अभी लिखी जानी बाकी है। बीरबल, तुम बेगम साहिबा से मिलकर उनसे जो पूछना चाहो पूछ सकते हो, हमारी इजाज़त है, बादशाह अकबर ने बोला। बादशाह से इजाज़त मिलने पर वह बेगम के कक्ष की ओर प्रस्थान कर गए। वहाँ पहुंचकर उन्होंने बेगम साहिबा को बादशाह अकबर की शाही महाभारत के बारे में बताया और कहा, बेगम साहिबा, आप तो जानती हैं कि महाभारत में द्रौपदी के पांच पति थे, अतः अब हुजूर के आदेश पर यह शाही महाभारत लिखी जानी है, किंतु यह अब तक पूरी नहीं हो सकी है। जब तक आप यह न बता दें कि बादशाह के अलावा आपके शेष चार पति कौन हैं। यह सुनते ही बेगम साहिबा आपे से बाहर हो गई और बीरबल के हाथों से कागज़ का पुलिंदा छीनकर उसमें आग लगा दी। बादशाह अकबर तक जब ये बात पहुंची तो वो खूब हंसे और बीरबल से बोले, मैं जानता हूँ कि तुमने कोई शाही महाभारत नहीं लिखी थी और तुमने पाँच हज़ार मुद्राएं भी जनसेवा के कार्य में खर्च कर दी, किंतु अपनी बुद्धिमानी से इस बार भी तुम बाजी जीत गए। हुजूर, आप कहें तो मैं पुनः शाही महाभारत लिखने की कोशिश करूं, बीरबल ने मुस्कुराते हुए कहा। नहीं, अब नहीं, जाओ दरबार का काम देखो, छह महीने से सब कुछ अस्त व्यस्त पड़ा हुआ है, अकबर ने उत्तर दिया। चौथी कहानी है रुई चोर कौन। बादशाह अकबर हथकरघा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए दलालों के माध्यम से भारी मात्रा में रुई मंगवाते थे और बहुत ही सस्ती दर पर काटने वाले कारीगरों को दे देते थे, जिससे उनका गुजारा चलता रहता था। वे कारीगर सूत काट कर दरबार को वापस लौटा देते और दरबार से वह सूत पुनः व्यापारियों को बेचा जाता था। लेकिन जब हर माह के अंत में हिसाब किताब लगाया जाता तो रुई की मात्रा में गड़बड़ी मिलती। इस तरह से तमाम कोशिश करने के बाद भी रुई की चोरी पकड़ी नहीं गई। तो बादशाह ने यह काम बीरबल को सौंप दिया। बीरबल ने जांच की तो उन्होंने पाया कि जो दलाल रुई बेचते हैं गड़बड़ी उन्हीं की तरफ से होती है, किंतु इन दलालों में से चोर कौन है यह पता नहीं चल पाया। काफ़ी कोशिश के बाद भी जब रुई चोर का पता नहीं चल पाया, बीरबल ने रुई के सभी दलालों को दरबार में बुलाया। पहले तो वह रुई के व्यवसाय से होने वाले नुकसान की बात करते रहे, फिर कुछ सोच कर बोले, अगर हालात यही रहे तो हमें यह रुई का व्यापार बंद करना पड़ेगा। मैं नहीं चाहता कि एक चोर की वजह से आप सभी दलालों का नुकसान हो। वैसे चोर बहुत चालाक है और आप में से ही कोई एक है, मैं उसे जानता हूँ। और वह रुई की मात्रा में कमी करके चोरी तो करता ही है और यहाँ आने के पहले कुछ रुई पगड़ी में भी छिपा लेता है। मैं उससे यहीं पर अकेले में बात करूँगा। बीरबल ने यह सब कहने के बाद सभी दलालों पर पूरी नज़र रखी और उनकी एक एक हरकत को बड़ी बारीकी से देखने लगे। उन दलालों में सचमुच रुई का चोर भी था। उसे लगा कि उसकी पगड़ी में शायद कोई रुई लगी हुई है। उसने सबसे नज़रें बचाकर अपनी पगड़ी पर हाथ फेरा। बस क्या था, बीरबल तो यही चाहते थे। उन्होंने तुरंत उसको गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया। जब उससे सख्ती की गई तो उसने रुई की चोरी करना स्वीकार कर लिया और बीरबल ने उसे कारागार भिजवा दिया। इस तरीके से बादशाह अकबर रुई चोर के पकड़े जाने पर बहुत खुश हुए। अगली पांचवी कहानी है बीरबल की योग्यता। दरबार में बीरबल से जलने वालों की कोई कमी नहीं थी। बादशाह अकबर का साला तो कई बार बीरबल से मात खाने के बाद भी बाज नहीं आता था। बेगम का भाई होने के कारण अक्सर बेगम की ओर से भी बादशाह को दबाव सहना पड़ता था। ऐसे में एक बार साले साहब स्वयं को बुद्धिमान बताते हुए दीवान पद की मांग करने लगे। बीरबल अभी दरबार में नहीं आए थे, अतः बादशाह अकबर ने साले साहब से कहा कि मुझे आज सुबह महल के पीछे से कुत्ते के पिल्लों की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। शायद कुतिया ने बच्चे को जन्म दिया है। जाओ देख कर आओ, फिर बताओ कि यह बात सही है या नहीं। साले साहब चले गए। कुछ देर बाद लौटकर बोले, हुजूर आपने सही फरमाया, कुतिया ने भी बच्चे दिए हैं। अच्छा, कितने बच्चे हैं? बादशाह ने पूछा। हुजूर वह तो मैंने गिने नहीं, जाओ गिन कर आओ। साले साहब गए और लौट कर बोले, हुजूर पांच बच्चे हैं। कितने नर हैं कितने मादा? बादशाह ने फिर पूछा। वह तो नहीं देखा। आदेश पाकर साले साहब फिर गए और लौट कर जवाब दिया, तीन नर हैं दो मादा हैं हुजूर। नर पिल्ले किस रंग के हैं? बादशाह ने फिर पूछा। हुजूर यह भी देखकर अभी आता हूँ। रहने दो, बैठ जाओ, बादशाह ने कहा। साले साहब बैठ गए। कुछ देर बाद बीरबल दरबार में आए। तब बादशाह ने बीरबल से कहा, बीरबल आज सुबह महल के पीछे से पिल्लों की आवाज़ें आ रही हैं, शायद कुतिया ने बच्चे दिए हैं, जाओ देख कर आओ माजरा क्या है। जी हुजूर। बीरबल चला गया और कुछ देर बाद लौटकर बोला, हुजूर आपने सही फरमाया, कुतिया ने ही बच्चे दिए हैं।
कितने बच्चे हैं? हुजूर पांच बच्चे हैं। कितने नर हैं, कितने मादा? हुजूर तीन नर हैं, दो मादा। नर किस रंग के हैं? दो काले हैं, एक बादामी है। ठीक है, बैठ जाओ। बादशाह अकबर ने अपने साले की ओर देखा। वह सिर झुकाए चुपचाप बैठा रहा। बादशाह ने उससे पूछा, क्यों, अब तुम क्या कहते हो? उससे कोई जवाब देते ना बना। तो ये थी बीरबल की बुद्धिमानी। छठवीं कहानी, बीरबल के लेटने की आदत। राजा बीरबल दोपहर को खाना खाने के बाद कुछ देर ज़रूर लेटकर आराम करते थे। उनकी ये आदत में शुमार था और बादशाह अकबर भी इस बात को जानते थे। एक बार बादशाह अकबर ने बीरबल से खाने के बाद लेटने का कारण भी पूछा। बीरबल ने उन्हें बताया कि उन्होंने अपने बुज़ुर्गों से सुन रखा है, खाकर लेट जा और मारकर भाग जा, ऐसा करने वाला सदैव मुसीबतों से बचा रहता है। एक बार बादशाह अकबर ने बीरबल को दोपहर के भोजन के तुरंत बाद दरबार में बुलवा लिया। वे देखना चाहते थे कि बीरबल ऐसी स्थिति में भी लेटेगा या उनकी आज्ञा का पालन करेगा। सेवक ने बीरबल के पास जाकर बादशाह का हुक्म सुना दिया। बीरबल उस समय भोजन कर रहे थे। उन्होंने सेवक से कहा, हुजूर से कहो कि मैं कुछ ही देर में उनकी सेवा में उपस्थित हो जाऊंगा। सेवक चला गया और बादशाह को बीरबल का संदेश सुना दिया। कुछ देर बाद जब बीरबल नहीं आया तो अकबर को लगा कि बीरबल लेटने चला गया होगा, अतः उन्होंने पुनः सेवक को बीरबल के पास भेजा। सेवक जब बीरबल के पास पहुंचा तो उसने देखा कि वह एक बहुत ही चुस्त पायजामा लेटकर पहन रहे हैं। सेवक को देखकर बीरबल ने कहा, तुम इंतज़ार करो, मैं तुम्हारे साथ ही चलूँगा। कुछ देर में बीरबल ने पैजामा पहन लिया और सेवक के साथ दरबार की ओर चल दिए। दरबार में बादशाह अकबर गुस्से में बैठे थे। बीरबल को देखकर बोले, मैंने तुम्हें खाने के बाद तुरंत दरबार में उपस्थित होने का आदेश दिया था, किंतु तुमने मेरे आदेश की अवहेलना की और लेटने चले गए। हुजूर, मैंने आपके आदेश की अवहेलना नहीं की, मुझे तो यह चुस्त पायजामा पहनने में देर हो गई, इससे पहनने के लिए ही मुझे लेटना पड़ा। आप चाहें तो अपने सेवक से पूछ सकते हैं। जब यह मुझे बुलाने गया तो मैं लेटकर यह पैजामा ही पहन रहा था। बीरबल ने कहा, जब यह मुझे बुलाने गया तो मैं लेटकर यह पैजामा ही पहन रहा था, बीरबल ने कहा। सेवक ने भी बीरबल की बात की पुष्टि की। बादशाह अकबर समझ गए कि बीरबल ने बड़ी चतुराई से उनके आदेश का भी पालन किया और खाने के बाद कुछ देर आराम भी कर लिया। छठी कहानी है जोरू का गुलाम।
बादशाह अकबर और बीरबल बातें कर रहे थे। बात मियाँ बीवी के रिश्तों पर चल निकली। तो बीरबल ने कहा, अधिकतर मर्द जोरू के गुलाम होते हैं और अपनी बीवी से डरते हैं। मैं नहीं मानता, बादशाह ने कहा। हुजूर, मैं सिद्ध कर सकता हूँ, बीरबल ने कहा। सिद्ध करो, बादशाह ने कहा। ठीक है, आप आज ही आदेश जारी करें कि किसी के भी अपनी बीवी से डरने की बात साबित हो जाती है तो उसे एक मुर्गा दरबार में बीरबल के पास जमा करना होगा। बादशाह ने आदेश जारी कर दिया। कुछ ही दिनों में बीरबल के पास ढेरों मुर्गे जमा हो गए। तब उसने बादशाह से कहा, हुजूर, अब तो इतने मुर्गे जमा हो गए हैं कि आप मुर्गी खाना खोल सकते हैं, अतः अपना आदेश वापस ले लीजिए। बादशाह को ना जाने क्या मजाक सूझा कि उन्होंने आदेश वापस लेने से इनकार कर दिया। खींचकर बीरबल लौट गए। अगले दिन जब दरबार में बीरबल आए तो बादशाह अकबर से बोले, हुजूर, विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि पड़ोसी राजा की पुत्री बेहद खूबसूरत है। आप कहें तो आपके विवाह का प्रस्ताव भेजूं? यह क्या कह रहे हो तुम? कुछ तो सोचो। जनाना खाने में पहले ही दो हैं, अगर उन्होंने सुन लिया तो मेरी खैर नहीं। बादशाह अपनी बेगमों के बारे में बात कर रहे थे। हुजूर, आप भी दो मुर्गे मुझे दे दीजिए, बीरबल ने कहा। बीरबल की बात सुनकर बादशाह झेप गए। उन्होंने तुरंत ही अपना आदेश वापस ले लिया। इस तरह से उन्होंने ये भी साबित कर दिया कि बादशाह अकबर भी अपनी बेगमों से डरते थे। सातवीं कहानी है महाजन का चित्र। एक महाजन ने चित्रकार से अपना चित्र बनवाया। बड़ी मेहनत के बाद जब चित्र तैयार हुआ तो महाजन ने चित्रकार से कहा, ठीक से नहीं बना, दोबारा बना कर लाओ। चित्रकार दोबारा चित्र बनाकर लाया, किंतु इस बार भी महाजन ने पहले वाली बात बोली और चित्रकार को फिर से चित्र बनाने के लिए कहा। जब कई बार महाजन चित्रकार को परेशान कर चुका तो चित्रकार से न रहा गया। वह समझ गया कि महाजन उसे परेशान कर रहा है, अतः उसने अब तक बनाए गए चित्रों का मेहनताना मांगा। कैसा मेहनताना? जब मेरा चित्र बना ही नहीं तो मेहनताना कैसा? एकदम सही चित्र बनाओ तभी मेहनताना मिलेगा, धूर्त महाजन ने कहा। बेचारा चित्रकार मायूस होकर घर लौट गया और अपनी पत्नी से इस बारे में जिक्र किया। उसकी पत्नी ने दरबार में फरियाद करने की सलाह दी। अपनी पत्नी की सलाह मानते हुए चित्रकार अगले दिन बादशाह अकबर के दरबार में उपस्थित हुआ और बादशाह से अपने सारा किस्सा कह दिया। बादशाह अकबर ने चित्रकार से महाजन के सभी चित्र मंगवाए और महाजन को भी दरबार में तलब किया। बादशाह अकबर ने सभी चित्रों को गौर से देखा और फिर महाजन से पूछा, इन चित्रों में क्या कमी है?
जी हुजूर, इनमें से कोई भी चित्र हूबहू मेरे चेहरे से नहीं मिलता। बादशाह सोच में पड़ गए। जब उन्हें कुछ न सूझा तो उन्होंने बीरबल से न्याय करने को कहा। बीरबल दरबार में ही थे। उन्होंने सारी बातें देखी सुनी। वह समझ गए कि महाजन चेहरा बदलने में माहिर है और चित्रकार को परेशान कर रहा है। कुछ देर सोचने के बाद कहा, देखो चित्रकार, मैंने सभी चित्र देखे हैं, सचमुच इनमें कमियां हैं। अतः दो दिन बाद तुम महाजन का एक बढ़िया सा चित्र बनाकर दरबार में ले आना और महाजन तुम भी उस दिन दरबार में उपस्थित होना। चित्र पसंद आने पर चित्रकार को उसका मेहनताना दे देना। यह कहकर उन्होंने दोनों को वापस भेज दिया। किंतु कुछ देर बाद ही चित्रकार को वापस बुलवाकर कहा, दो दिन बाद तुम एक बड़ा सा दर्पण लेकर दरबार में आ जाना। चित्रकार चला गया। दो दिन बाद चित्रकार दरबार में दर्पण लेकर आया। महाजन के आने पर वह दर्पण उसके सामने रखकर चित्रकार बोला, आपका चित्र तैयार है, पर यह तो दर्पण है, यही तो आपका असली चित्र है। कहो महाजन, यह तुम्हारा ही रूप है ना? बीरबल ने पूछा। जी जी हाँ। महाजन समझ गया कि उसकी चालाकी पकड़ी जा चुकी है और उसने चित्रकार को उसका मेहनताना देने में ही भलाई समझी। इस प्रकार चित्रकार ने बीरबल को धन्यवाद किया। आठवीं कहानी, बुलाकर लाओ। एक रोज सुबह सुबह बादशाह ने अपने सेवक को हुक्म दिया, जाओ बुलाकर लाओ। आगे कुछ नहीं बताया। सेवक ने भी नहीं पूछा, उसका साहस भी नहीं हुआ। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वह किसे बुलाकर लाए। वह सेवक बीरबल के पास पहुंच गया। वह जाते ही बीरबल के पैरों में लेट गया और गिड़गिड़ाने लगा, हुजूर मेरी मदद कीजिए, मैं बड़े संकट में हूँ। बीरबल ने कहा, बताओ क्या बात है? बात यह है हुजूर, बादशाह ने आज हुक्म दिया है कि जाओ बुला कर लाओ, पर यह नहीं बताया किसे बुला कर लाना है। समझ में नहीं आ रहा है मैं किसे बुला कर ले जाऊँ। बीरबल ने कहा, जिस समय हुक्म दिया था बादशाह क्या कर रहे थे? नहाने की तैयारी में थे। तो जाओ जल्दी से नाई को बुला कर ले जाओ, वह हजामत बनवाना चाहते होंगे। सेवक नाई को बुला कर ले गया। बादशाह बहुत खुश हुए। उन्होंने पूछा, किसने सलाह दी? तुम तो इतने चतुर नहीं हो। जी, यह सलाह बीरबल जी ने दी थी। और डरते डरते हुए बोला। बादशाह बड़े प्रसन्न हुए। आठवीं कहानी, जागीर देने का वचन।
एक समय बादशाह ने बीरबल से खुश होकर उन्हें जागीर देने का वचन दिया। देने को तो बादशाह ने कह दिया, लेकिन असलियत में उनका मन नहीं था। एक दो बार मजाक में बीरबल ने उन्हें अपने वचन की याद दिलाई, लेकिन वहाँ तो मसला कुछ और ही था। बादशाह बीरबल की बात को हमेशा किसी दूसरे विषय पर छोड़ देते थे। बीरबल भी मूर्ख ना थे, वे भी मौका देखते थे। एक दिन अकस्मात ही बादशाह को एक प्रश्न सूझा, बीरबल ऊँट की गर्दन टेढ़ी क्यों होती है? बीरबल ने भी यह सुनकर मौका हाथ से ना जाने दिया और तुरंत ही कह बैठे, जहाँ पना इसने भी किसी को पहले जन्म में जागीर देने का वायदा कर पीछे बहलावा दे दिया होगा। बादशाह यह सुनकर अपने वायदे की याद करके बहुत ही लज्जित हुए और उसी समय बीरबल के नाम एक जागीर लिख दी। तब हंसी खुशी के साथ बीरबल अपने घर आ गए। अगली कहानी, बीरबल से अक्सर बादशाह अकबर हंसी दिल्लगी करते रहते थे। हंसी हंसी में ऐसी बात भी कह जाते थे जो निरुत्तर करने और नीचा दिखाने के लिए कही जाती है। एक दिन इसी उद्देश्य से बादशाह बोले, बीरबल जी, मैंने रात एक सपना देखा है। क्या देखा है हुजूर? देखा कि हम आसमान में उड़ रहे थे। हमसे मतलब है कि मैं और तुम। उड़ते उड़ते हम दोनों नीचे गिर गए। जब गिरे तो मैंने देखा कि मैं तो शहद के कुंड में गिर गया हूँ और तुम टॉयलेट में यानी पखाने में गिर गए हो। फिर हुजूर, फिर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मेरी आंख अचानक खुल गई, मैं जाग गया। सपना इतना ही देखा। मेरी भी सुन लीजिए हुजूर, रात बिल्कुल यही सपना मुझे भी दिखाई दिया था। मैं पखाने के कुंड में गिरा था और आप सीधे शहद के कुंड में गिरे थे। आपका सपना वहीं टूट गया था, परंतु मेरा सपना आगे जारी रहा। मेरी आंख नहीं खुली और मैंने आगे देखा कि हम दोनों अपने सने हुए कपड़े और शरीरों से बाहर निकल आए हैं। इसके बाद हम लोग एक दूसरे को चाटने लगे, आप मुझे और मैं आपको। मैंने यही सपने में देखा। बादशाह लज्जित हो गए। उन्होंने तो झूठ ही कहा था और बीरबल ने ही जवाब मारा था। इस तरीके से उन्होंने अपने बुद्धिमत्ता का परिचय दिया। ग्यारहवीं कहानी, गधे तमाकू नहीं खाते। बीरबल तमाकू खाते थे लेकिन अकबर नहीं खाते थे। एक दिन अकबर ने तमाकू के खेत में गधे को घास खाते देखकर कहा, बीरबल ये देखो, तमाकू कैसी बुरी चीज़ है, गधा तक इसको नहीं खाता। बीरबल ने कहा, बिल्कुल सही हुजूर, ये सच है, गधे तमाकू नहीं खाते।
बादशाह शर्मिंदा हुए। डबल मीनिंग बात थी, वो समझ गए और बहुत शर्मिंदा हुए। खैर, तम्बाकू खाना तो कहीं से भी बेहतर नहीं होता है। बारहवीं कहानी है पेड़ की गवाही। रोशन एक वृद्ध व्यक्ति था। जीवन के अंतिम पड़ाव पर उसकी इच्छा हुई कि वह तीर्थ यात्रा पर चला जाए। उसने अपने जीवन भर की कमाई में से अपने खर्च के लिए कुछ असरफियाँ रख ली और बाकी एक हज़ार अपने एक युवा मित्र दीनानाथ को सौंप कर कहा, भाई दीनानाथ, मैं तो तीर्थ यात्रा पर जा रहा हूँ, अब एक वर्ष बाद ही लौटूंगा। तब तक तुम मेरी यह एक हज़ार अशर्फियाँ अपने पास अमानत के तौर पर रख लो। यदि मैं ना लौटा या रास्ते में ही मृत्यु हो जाए तो तुम इस धन को किसी नेक काम में खर्च कर देना। आप निश्चिंत रहें, आपका धन मेरे पास महफूज रहेगा। जब आप लौटेंगे तो आपको वापस दे दूंगा। दीनानाथ ने जवाब दिया। रोशन आश्वस्त होकर तीर्थ यात्रा पर चला गया। पीछे दीनानाथ की नीयत खराब हो गई। उसने उन अशर्फियों को डकार लेने का फैसला किया। एक वर्ष बाद रोशन तीर्थ यात्रा से जब लौटा और दीनानाथ से अपनी अशर्फियाँ मांगने लगा, परंतु दीनानाथ ने साफ इनकार कर दिया। उसने रोशन को पहचानने से भी इनकार कर दिया। रोशन ने काफ़ी मिन्नतें की, किंतु दीनानाथ नहीं माना और रोशन को जलील करके घर से भगा दिया। रोशन मन मारकर रह गया। उसकी ज़िंदगी भर की कमाई उसका मित्र ही लूट ले गया। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था, किंतु यही सच्चाई थी। उसने भी तय किया कि वह दीनानाथ को सबक सिखाकर ही रहेगा। वह सीधा अकबर के दरबार में गया और बादशाह अकबर से शिकायत की। बादशाह अकबर ने दीनानाथ को दरबार में बुलवाया। उससे पूछताछ हुई तो वह साफ मुकर गया। रोशन इस मामले में ना तो कोई गवाह पेश कर सकता और ना ही सबूत। बादशाह अकबर ने फैसले के लिए बीरबल को नियुक्त कर दिया। बीरबल ने दोनों से पुनः पूछताछ की, पर दीनानाथ अपनी बात पर अटल रहा कि उसने असरफियाँ ली ही नहीं है। क्यों रोशन बाबा, जब तुमने असरफियाँ दी थी तो वहाँ कोई गवाह था? बीरबल ने पूछा। हुजूर, कोई गवाह तो नहीं था, बस आम के पेड़ के नीचे मैंने दीनानाथ को असरफियाँ दी थी, रोशन ने जवाब दिया। तब तो आम का पेड़ गवाह हुआ ना। जाओ आम के पेड़ से जाकर कहो कि दरबार में आकर गवाही दे। अगर ना माने तो उससे मिन्नतें करना, तब भी ना माने तो राजा द्वारा कटवा देने की धमकी देना। जाओ, बीरबल ने कहा। रोशन मायूस होकर चला गया। पेड़ भी भला कहीं गवाही दे सकता है। दीनानाथ दरबार में ही बैठा था और बीरबल भी वहाँ था। कुछ देर बाद बीरबल ने दीनानाथ से पूछा, रोशन अब तक उस वृक्ष तक पहुंच चुका होगा, बहुत देर हो चुकी है।
नहीं हुजूर, अभी नहीं पहुंचा होगा। वह वृक्ष यहाँ से दूर है और वहाँ तक पहुँचने का रास्ता भी साफ नहीं है। वह बुजुर्ग है, उसे तो और देर लगेगी, दीनानाथ ने जवाब दिया। बीरबल कुछ न बोलकर रोशन का इंतज़ार करने लगा। काफ़ी देर बाद रोशन दरबार में लौटा और बोला, हुजूर, मैंने पेड़ से बहुत कहा पर उस पर तो कोई असर ही नहीं हुआ। हुजूर, अब मेरा क्या होगा? तुम चिंता मत करो, पेड़ आया था और गवाही भी दे गया, वह भी तुम्हारे पक्ष में, बीरबल ने कहा। गवाही दे गया पेड़? कब? मैंने तो नहीं देखा, दीनानाथ ने आश्चर्य से पूछा। तुम्हारी चोरी पकड़ी गई है दीनानाथ। जब मैंने कहा था कि रोशन पेड़ तक पहुंच गया होगा, तब तुमने कहा था कि अभी नहीं पहुंचा होगा, जबकि तुम जानते थे वह कौन सा पेड़ है और कहाँ है। नहीं तो तुम स्वयं भी उस पेड़ के प्रति आश्चर्य प्रकट करते, पर ऐसा नहीं हुआ। अब सीधी तरह बता दो कि रोशन की असरफियाँ कहाँ हैं, वरना तुम्हें कष्ट पहुँचेगा। दीनानाथ डर गया। उसने स्वीकार कर लिया कि उसके मन में लालच आ गया था। उसने माफ़ी मांगी और रोशन का धन वापस करने को राजी हो गया। इस तरह से बादशाह अकबर बीरबल के न्याय से बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुए। तेरहवीं कहानी, हरे रंग का घोड़ा। बादशाह अकबर अपने घोड़े पर सवार होकर बाग की सैर कर रहे थे। बीरबल भी उनके साथ थे। बाग में हरे भरे पेड़ थे और हरी घास की ही चादर बिछी थी। हरियाली देखकर बादशाह का मन प्रफुल्लित हो गया। उन्होंने सोचा, कितना अच्छा होता कि ऐसे हरे भरे स्थान पर सैर करने के लिए मेरे पास हरे रंग का घोड़ा होता। फिर कुछ देर सोचकर बीरबल से मुखातिब हुए, कहीं से भी मेरे लिए हरे रंग के घोड़े का इंतज़ाम करो, मैं तुम्हें हफ्ते भर का समय देता हूँ। यदि ऐसा ना कर पाओ तो मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। बादशाह अकबर भी जानते थे और बीरबल भी कि यह संभव नहीं है, क्योंकि घोड़े का रंग जब हरा होता ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से। बादशाह ने यूं ही बीरबल की बुद्धि परीक्षा लेने के लिए कह दिया था। अगले सात दिन तक बीरबल शहर में इधर उधर ऐसी मुद्राएं बनाए भटकता रहा, मानो सच में हरे घोड़े की खोज कर रहा हो। आठवें दिन जब वह बादशाह अकबर के सामने पहुँचे और अदब से बोले, हुजूर, आखिर मैंने आपके लिए हरा घोड़ा खोज ही निकाला। यह सुनकर बादशाह सलामत बहुत चक्के रह गए, जो संभव ही नहीं बीरबल ने कर दिखाया। बोले, कहाँ है हरा घोड़ा? मैं अभी उसे देखना चाहता हूँ। बीरबल ने जवाब दिया, हुजूर, दिखाना तो ज़रा मुश्किल होगा। जो आदमी उस हरे घोड़े का मालिक है उसकी दो शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि बादशाह सलामत को घोड़ा लेने खुद स्वयं आना होगा।
बीरबल ने जवाब दिया। यह कौन सी बड़ी बात है, हम खुद वहाँ जाएंगे, बादशाह बोले। और दूसरी शर्त क्या है, जल्दी बताओ। बीरबल ने कहा, हुजूर, घोड़े का रंग औरों से ज़रा अलग है तो उसे लाने का दिन भी अलग होना चाहिए। घोड़े के मालिक की यही दूसरी शर्त है कि सप्ताह के सात दिन छोड़कर चाहे जिस दिन बादशाह सलामत घोड़े को ले जा सकते हैं। दूसरी शर्त सुनकर बादशाह अकबर निरुत्तर हो गए और बीरबल का मुंह देखने लगे। तभी बीरबल बोले, अब हुजूर को यदि हरा घोड़ा चाहिए तो शर्तें माननी ही पड़ेगी। बादशाह अकबर कुछ ना बोलकर धीरे धीरे मुस्कुराने लगे। वे समझ गए कि बीरबल ने अपनी चतुराई से फिर से उन्हें मात दे दी है। चौदहवीं कहानी, साले साहब की जिद। बादशाह अकबर के साले साहब ने एक बार फिर से स्वयं को दीवान बनाने की जिद की। अब बादशाह सीधे सीधे तो साले साहब को इनकार कर नहीं सकते थे, सो उन्होंने एक बार फिर शर्त रखी और कहा, ठीक है, मैं तुम्हें दीवान बना दूंगा। पहले तुम्हें एक काम करना होगा। यह लो तीन रुपये और इससे तीन चीज़ें खरीदना। हर चीज़ एक रुपये की हो और पहली चीज़ वहाँ की हो, दूसरी यहाँ की और तीसरी ना यहाँ की हो और ना वहाँ की। साले साहब तीन रुपये लेकर बाज़ार चले गए। उसने बहुत कोशिश की पर उसे यह तीनों चीज़ें कहीं ना मिली। थक हार कर वह दरबार लौट आया और कहा, हुजूर, आप हर बार मुझे जानबूझकर मुश्किल काम सौंपते हैं ताकि मैं दीवान बन ही ना सकूं। साले साहब, काम कोई मुश्किल नहीं होता, बस काम को करने की लगन होनी चाहिए। यही काम मैं अब बीरबल को सौंपता हूँ, देखना वह ज़रूर इसे पूरा करेगा। इसके बाद उन्होंने तीन रुपये बीरबल को देकर वही बातें कही जो अपने साले साहब से कही थी। बीरबल बाजार गया और कुछ देर बाद लौटा तो बादशाह ने पूछा, कहो बीरबल, कुछ मिला? जी हुजूर, पहले मैंने एक रुपया फ़कीर को दान दिया और पुण्य खरीद लिया, इससे वहाँ की चीज़ मिल गई। दूसरे रुपये को मैंने खाने पीने में खर्च किया जो यहाँ की चीज़ थी, और तीसरा रुपया मैंने जुआ खेलने में गंवा दिया जो ना यहाँ काम आया और ना वहाँ। बीरबल ने जवाब दिया। देखा साले साहब, इसे कहते हैं अक्लमंदी। तभी तो बीरबल ही मुझे दीवान के रूप में पसंद है। साले साहब शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे। तो दोस्तों, बीरबल के चातुर्य को जीवित रखने के लिए इस कहानी को ज़रूर आगे बढ़ाएं, सबको सुनाएं, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी को दबाएं। धन्यवाद।